तो भाइयों, जैसा मैंने ट्रेलर रिव्यू के टाइम पर बात की थी, सिद्धार्थ आनंद जो भी बनाए वो सोना ही होने वाला है, ऐसा Fighter movie ने प्रूव कर दिया। Fighter movie से ऋतिक और बॉलीवुड को एक न्यू हाइट पर पहुंचा दिया है फिल्म ने। नेक्स्ट लेवल पर adrenaline फील करेंगे आप इस फिल्म को देखकर। Fighter movie के बारे में मैं इतना ही कहूँगा कि ये फिल्म एक एक्शन स्पेक्टिकल नहीं है, एक एक्सपीरियंस है जिसमें Hrithik Roshan ने बिग स्क्रीन को एक्वायर किया है as squadron leader Shamsher, a pilot with nerve of steel and a heart of gold. साथ ही साथ फिल्म इंडियन एयरफोर्स की एडवेंचरस जर्नी को भी सेलिब्रेट करती है। विजुअल्स की बात करें तो Fighter movie का सबसे बड़ा ड्रॉ उसके एक्शन सीक्वेंसेस हैं। सिद्धार्थ आनंद ने सुखोई जेट्स को और ज़बरदस्त सीजीआई को मास्टरफुली यूटिलाइज किया है एक्शन सीक्वेंसेस में, जो डायरेक्टली आपको फील करवाते हैं that you are inside the cockpit. Her action sequence missile lock एक विजुअल ट्रीट है और आपको एक्साइट करेगी कि ऐसे सीक्वेंसेस और देखने को मिले फिल्म में। फिल्म में आपको ऐसा कहीं भी फील नहीं होता कि आप एक्शन सीक्वेंसेस को फेक या अनरियल देख रहे हैं। साथ ही साथ मूवी का साउंड डिज़ाइन भी इक्वली इंप्रेसिव है। Hrithik as Shamsher equally fit बैठते हैं दोनों ही पार्ट्स में। जहाँ चार्म की बात आती है वहाँ तो अमेजिंग है ही, वहीं दूसरी तरफ जब एज अ पायलट वो नज़र आते हैं उनकी फिजिकल परफॉर्मेंस कमाल की है। Deepika as wingman equally Hrithik की इंटेंसिटी को मैच करती हैं। दोनों की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री कमाल की है और जैसा मैंने होप किया था कि इस फिल्म में उनको एज एन आई कैंडी नहीं यूज़ किया गया। उनके एक्शन सीक्वेंसेस भी उतने ही बैडएस हैं जितने कि ऋतिक के। इसके अलावा फिल्म के दूसरे एस्पेक्ट्स पर बात की जाए तो फिल्म सिर्फ एक एक्शन सेंटर्ड फिल्म नहीं है। फिल्म पेट्रियटिज्म, सेक्रीफाइस के थीम को काफ़ी अच्छे से एक्सप्लोर करती है। पायलट्स के बीच के रिलेशनशिप्स, वो क्या प्रेशर हैंडल करते हैं, क्या चैलेंजेस उनको फेस करने पड़ते हैं, ये सब काफ़ी सेंसिटिविटी और डेप्थ में एक्सप्लोर किया गया है। इसके अलावा फिल्म में पेट्रियटिज्म को लेस चीज़ी वे में दिखाया गया है एज़ कंपेयर टू फिल्म्स जो इस तरह के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होती हैं। वो पेट्रियटिज्म फील होता है क्योंकि एक नैरेटिव के अंडर वो डाला गया है जो फिल्म के कैरेक्टर्स के थ्रू ड्रिवन है। बट कोई भी फिल्म विदाउट फ्लॉज नहीं पूरी हो पाती और Fighter में ये चीज़ उसके प्रेडिक्टेबल नैरेटिव से शो होती है और साथ ही साथ सपोर्टिंग कैरेक्टर्स का और थोड़ा डेवलपमेंट किया जा सकता था। ओवरऑल फिल्म एक विजुअल ट्रीट है। बाकी आप लोग क्या सोचते हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।